क्या एज में एक्सरसाइज करना या जिम जाना सही रहता है, इसके बारे में बात करते हैं। काफ़ी सारे लोग क्वेश्चन ये पूछते हैं कि क्या छोटे बच्चे जिम जा सकते हैं, वहाँ पे जाना क्या उनके लिए सही रहेगा। तो जो बच्चे तेरह साल या चौदह साल से कम रहते हैं उनको तो जिम जाने का कोई मतलब नहीं है, क्योंकि वहाँ उस तरह के ना कोई इक्विपमेंट होता है, ना उनको इतनी समझ रहती है कैसे ऑपरेट करना है। तो उनके लिए तो अपना स्कूल में भागना दौड़ना जो भी एक्टिविटी करते हैं या अपने घर के आसपास बच्चों के साथ गार्डन में खेलना, ये सब एक्टिविटी ही सफिशियंट है। दिन के एक घंटा घर के बाहर कुछ भी खेलेंगे तो वो सफिशियंट है। उन बच्चों को न्यूट्रिशन की ज़्यादा ज़रूरत होती है। शरीर के अंदर तो ऑलरेडी इतने हार्मोन वगैरह इतने एक्टिव रहते हैं कि वो अपने आप ही उनका शरीर ग्रो करता रहेगा। आपको तो सिर्फ अच्छा खाना देना है। लेकिन ऐसे बच्चे जो पंद्रह साल, सोलह साल, सत्रह साल, अठारह साल के हैं, उनको ज़रूर जिम में जा सकते हैं, वो कोई दिक्कत नहीं है अगर इतनी समझ है या साथ में कोई गार्जियन हो तो और अच्छा है। पर वहाँ पे जो मेन एक्टिविटी है वो उनको फोकस रखना है कि ज़्यादा वो रनिंग पे फोकस रखें या साइकिलिंग रहती है या ऐसी चीज़ें जिसमें पुशअप है या पुलअप है, स्ट्रेचिंग एक्सरसाइज इस तरह की करें या हल्का वेट भी उठा सकते हैं। बहुत हैवी जो रेजिस्टेंस ट्रेनिंग है जिसमें बहुत ज़्यादा वेट उठाना रहता है, ये सबसे बचें, क्योंकि वो ग्रोथ फेज होती है तो उसमें ऑलमोस्ट शरीर के जैसे जॉइंट्स वगैरह या मसल्स या बोन ये सब तेज़ी से बढ़ते हैं। बहुत हैवी वेट ना उठाएं, हल्का वेट तक उठा सकते हैं। तो कहने का मतलब है कि जिम जा सकते हैं, कई तरह की और भी चीज़ें रहती हैं, अगर वो करेंगे और साथ में अच्छा न्यूट्रिशन मिलेगा तो शरीर डेवलप होता चला जाएगा। काफ़ी सारे लोगों का ये कहना रहता है कि जिम में जाने से बच्चे की हाइट तो नहीं रुक जाएगी ज़्यादा वज़न उठाने से, तो ऐसा कुछ भी नहीं है। साइंटिफिकली ऐसी कोई बात प्रूवन नहीं है। इंडिया में तो वैसे भी लोग तेरह चौदह साल से जितने मैनुअल लेबरर होते हैं कितना वज़न उठाते रहते हैं और उनकी हाइट पे ऐसा ऐसा तो कोई असर नहीं आता। फिर भी ये कहना है कि बहुत जो हैवी एक्सरसाइज है, बहुत ज़्यादा रेजिस्टेंस ट्रेनिंग है, वो नहीं करना चाहिए, उसकी ज़रूरत नहीं होती है। इंपॉर्टेंट बात ये है, इस तरह की जो एज होती है तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह अठारह साल की, वहाँ पे क्या होता है कई तरह के सप्लीमेंट मिलते हैं, मतलब दवाइयाँ हैं, कुछ इंजेक्शन जैसे स्टेरॉइड वगैरह है, खाने की दवाइयाँ हैं, भूख बढ़ाने की दवाइयाँ हैं, मल्टीविटामिन है, फैट बर्नर है, प्री workout पोस्ट workout. तो बच्चा इस तरह की चीज़ों में ना फंस जाए, इस पे ज़रूर पेरेंट्स को ज़्यादा फोकस रखना चाहिए कि ये सारी चीज़ें ना लेने लगे कि फैट बर्नर चालू कर दिया या कुछ तरह की दवाइयाँ हैं, स्टेरॉइड वगैरह, तो उससे भी क्या होता है सेहत पे बहुत नुकसान होता है। क्योंकि मोस्टली क्या है, थोड़े दिन जाते हैं लोग जिम में गए, एक दो महीने देखा कोई रिजल्ट नहीं आया, फिर किसी ने सलाह दी कि ये वाली दवाई लो, ये इंजेक्शन लो, तो इससे मसल बनती है। तो इस बात पे ज़रूर फोकस करना चाहिए, क्योंकि अगर इस कम उम्र में इस तरह की स्टेरॉइड वगैरह टाइप की दवाइयाँ शरीर में जाती हैं तो बहुत तरह के नुकसान करा सकते हैं। क्योंकि स्टेरॉइड एक ऐसी चीज़ है जिसके मल्टीपल असर है, वो खुद एक हार्मोन जैसा काम करता है, शरीर के बहुत सारे हार्मोन्स का लेवल ऊपर नीचे कर देता है, हड्डियों को कमज़ोर कर देता है, मानसिक बीमारियां करा देता है, पेट के अंदर छाले बना देता है, तो वो बहुत ही एक बेकार चीज़ हो जाती है। थोड़ा शॉर्ट टर्म में ज़रूर फ़ायदा दिखता है कि मसल्स बन गई हैं, ग्रो हो गई हैं, कि अगर वो जिम जाए तो ज़्यादा सप्लीमेंट के चक्कर में ना पड़े। जिम में जाए तो कार्डियो जो एक्सरसाइज बोल सकते हैं, मतलब कि ज़्यादा जो साइकिलिंग है या ट्रेडमिल पे दौड़ना है या पुशअप करना है, इस तरह की जो बैलेंसिंग एक्सरसाइज है, स्ट्रेचिंग एक्सरसाइज है, इस तरह की एक्सरसाइज ज़रूर कर सकते हैं और करना भी चाहिए। कम से कम एक घंटे करें तो बेहतर रहेगा। तो ये एक जो क्वेश्चन लोग पूछते हैं कि किस उम्र में स्टार्ट करें, अल्टीमेटली जिम में होता क्या है? जिम में सिर्फ यही होता है कि ऐसी चीज़ें कराई जाती है जिससे हमारा शरीर हेल्दी रहे, मसल्स मेंटेन रहें, बोन की ग्रोथ हो, आपके शरीर में अच्छे हार्मोन केमिकल निकलें, वजन आपका नियंत्रित रहे, आपको भूख अच्छे से लगे। तो यही सारी वहाँ पे एक्टिविटी कराई जाती है। जिम तो किसी भी एज में ज्वाइन करे वो सारी ही उम्र सही होती है, कोई प्रॉब्लम नहीं। हाँ, छोटे बच्चों को अपने स्कूल में जो खेल होते हैं उन पे ज़्यादा फोकस करना चाहिए, वो ज़्यादा उनके लिए बेनिफिशियल रहता है। बच्चों के साथ में ग्रुप में खेलें, क्योंकि उनको वज़न उठाने की ज़रूरत नहीं होती, उनके शरीर के अंदर ऑलरेडी वो सारा सिस्टम है कि अच्छा खाना मिलता रहेगा और वो खेलते रहेंगे तो उनका शरीर ग्रो होता रहेगा। तो एक ये इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, आप समझ गए होंगे कि।